हाई एबरिवन वेलकम टू लर्न विद मी दिसी शिनम कटारिया अगर अभी तक आपने लर्न विद मी को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब तो लर्न विद मी इंडिया की तरफ से बहुत बड़ी स्टेटमेंट सामने आ रही है राइट सो पिपल ओफ शि प्लू या शिन्स यांग प्रोविन्स को लेकर सिंजumuz यांग रीजन को लेकर देखें चाइनअ के घर वेस्टर में देखेंगे तो इसीasान कर ये भारत ने बोला कि जो चाइना है उसके द्वारा इस शिंज्यांग रीजन में जो लोग रहते हैं उनके साथ गलत वहवार किया जाता है उनके यूमन राइट को प्रोटेक्ट करने के लिए ये वोटिंग करवाई गई तो इंडिया ने कल उस वोटिंग से अपसेंड कर दिया अपने आपको म इस शिंज्यांग मस्ट भी रिस्पाक्टे अन गरंटेड और इस आर्टिकल में जो मिनिस्टी ओफ एक्स्टरनल अफेर के स्पोर्क्स परसन है उनके द्वारा ये भी बताया गया है कि इंडिया ने कल वोटिंग करने से मना क्यों किया है यहां पर रीट कर सकते हैं ये स्टेटमेंट आता है यहां पर आप देख सकते हैं इंडिया की तरफ से ये भी स्टेटमेंट आई है कि जो human right है जो people है शिल्ज्यां के उनके respected होने चाहिए ये गरंटेड होने चाहिए और इंडिया ने ये भी कहा है कि हम होप करते हैं जो रेलिवेंट पार्टी है वो इस सिचुएशन को अब्जेक्टिवली और प्रॉपरली अड्रेस करेगी ये कहा गया है मिनिस्ट्य ओफ एक्सटरनल अफेर के स्पोक्स परसन बाक्ची की तरफ से वाई इंडिया अप्सटेंड फ्रों वोटिंग अब ये बात महतब पूरन बात है उन्होंने कल वोटिंग नहीं की तो उसके बारे में ये स्पोक्स परसन के द्वारा क्या कहा गया है उन्होंने ये बोला है कि इंडिया की जो वोरन पॉलिसी है वो पढ़े लंबे लडाक को लेकर आपस में लड़ रही है और इंडिया हमेशा खड़ा रहता है हमेशा कमिट करता है बट कल वोटिंग नहीं की गई उसके पीछे यही है कि हमारी फोरन पॉलिसी लंबे टाइम से जो चलती आ रही है उसमें यही है कि हम कंट्री के स्पैसिविक रिजुलेश और चाइना के बीच में जो बोर्डर को लेकर जो इस्टन लडाक को लेकर जो लडाई है वो कहने को तो यह कहा गया है कि वो सिच्वेशन जो है वो स्टेबल हो गई है बट वो सिच्वेशन स्टेबल नहीं हुई है अभी अभी सम स्टेप्स आर रिक्वाइड फोर फुल मतलब अभी कुछ step लेने बाकी है, we have not reached there, तो बाक्ची ने जो ये statement दी है, वो जो चाइनीज इन्वोय है, सन वाइडोंग, उन्होंने ये बोला कि जो चाइना और इंडिया के बीच में जो बोर्डर इस्टन लदाक को लेकर जो सिचुएशन हो स्टेबल होगी है, तो उसके response में बाक्ची ने ये बोला कि अभी situation normal नहीं हुई है, और उन्होंने एक statement और भी बताई है, उन्होंने ये कहा है, कि जो six Indian prisoners थे, उन्होंने अपनी jail term complete कर ली थी, उसके बाद भी उन्हें पाकिस्तान में, मतलब पाकिस्तान में उनकी मृत्यू होगी, अगर यहाँ पे और बात की जाए, तो उन्होंने अपनी sentence थी, जो अपनी jail थी, वो complete कर ली, फिर भी पाकिस्तान के द्वारा उन्हें illegally detain किया गया, तो ये सारी जो चीज है, ये इंडिया ने बताई है, कि कल उन्होंने वोटिंग करने से मना क्यों किया है,